तो दोस्तों प्रसिद्ध कृष्णा, मुकेश चौधरी, ऋषभ पंत, जसप्रीत बुमराह जैसे बड़े इंडियन प्लेयर जो Ipl 2023 के अपनी इंजरी के चलते कंप्लीट सीजन से बाहर हो गए थे, तो वहीं कुछ बड़े इंडियन प्लेयर्स ऐसे भी थे जो Ipl 2023 के ऑक्शन में अनसोल्ड गए थे। तो ऐसे में आठ बड़े इंडियन खिलाड़ियों की Ipl 2024 में वापसी होने वाली है। तो ऐसे में कौन कौन से वो आठ बड़े खिलाड़ी हैं, मैं इस वीडियो में आपको वन बाई वन करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों Ipl से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो प्लेयर हैं मुकेश चौधरी, चेन्नई सुपर किंग के बेहतरीन तेज गेंदबाज मुकेश चौधरी, जिन्होंने Ipl 2022 में काफी बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाया था और Ipl 2023 में इनसे सभी की उम्मीदें थी, लेकिन अपनी इंजरी के चलते मुकेश चौधरी जो थे Ipl 2023 के कंप्लीट सीजन से बाहर हो गए थे। लेकिन Ipl 2024 में हम इनकी वापसी होने वाली है और एक बार फिर मुकेश चौधरी जो है चेन्नई सुपर किंग के लिए खेलते हुए नजर आने वाले हैं और अपने बॉलिंग का जलवा बिखेरने के लिए पूरी तरह से तैयार रहेंगे Ipl 2024 में। जबकि दूसरे जो प्लेयर हैं ऋषभ पंत, ऋषभ पंत एक बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज के साथ साथ टीम की कप्तानी भी कर रहे थे। दिल्ली कैपिटल के बेहतरीन बल्लेबाजों में शुमार ऋषभ पंत जो Ipl 2023 से पहले इंजर्ड हो गए थे और अपनी इंजरी के चलते Ipl 2023 के कंप्लीट सीजन से बाहर हो गए थे और इनकी जगह जो है कप्तानी डेविड वार्नर ने की थी। लेकिन ऋषभ पंत जो है Ipl 2024 में वापसी करने वाले हैं अपनी इंजरी रिकवरी करने के बाद और Ipl 2024 में फिर एक बार दिल्ली कैपिटल के लिए खेलने वाले हैं और दिल्ली कैपिटल की कप्तानी Ipl 2024 में करते हुए जो है दिखाई दे सकते हैं। जबकि तीसरे जो प्लेयर हैं प्रसिद्ध कृष्णा, प्रसिद्ध कृष्णा जो कि एक बेहतरीन तेज गेंदबाज है। राजस्थान रॉयल्स के बेहतरीन गेंदबाजों में शुमार प्रसिद्ध कृष्णा Ipl 2023 से शुरुआत में ही इंजर्ड हो गए थे और अपने कंप्लीट सीजन से Ipl 2023 से बाहर हो गए थे। तो राजस्थान रॉयल्स जो है Ipl 2024 से पहले जो है इन्हें रिटेन कर सकती है और अगर प्रसिद्ध कृष्णा Ipl 2024 के ऑक्शन में भी आते तो इन पर कई टीमें जो हैं बोली लगाने के लिए तैयार रहने वाली है और प्रसिद्ध कृष्णा Ipl 2024 में कमबैक करेंगे। जबकि चौथा जो नाम है श्रेयस अय्यर का, श्रेयस अय्यर जो कि एक बेहतरीन बल्लेबाज है, Ipl 2023 से पहले इंजर्ड हो गए थे और अपनी इंजरी रिकवरी नहीं कर पाए, जिनके कारण Ipl 2023 के कंप्लीट सीजन से बाहर हो गए थे।
अब इनकी इंजरी जो है रिकवरी हो चुकी है और Ipl 2024 में कमबैक करेंगे और एक बार फिर ये कोलकाता नाइट के लिए खेलने वाले हैं और कोलकाता नाइट की कप्तानी भी करते हुए दिखाई देंगे Ipl 2024 में। पांचवें प्लेयर की बात करें तो है रजत पाटीदार। रजत पाटीदार जो कि एक बेहतरीन बल्लेबाज है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए Ipl 2022 में इन्होंने सेंचुरी भी लगाई थी, लेकिन Ipl 2023 के इंजरी के चलते बाहर हो गए थे, लेकिन अब इनकी इंजरी जो है पूरी तरह से रिकवरी हो चुकी है और Ipl 2024 में कमबैक करेंगे और एक बार फिर ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए खेलने वाले हैं। ये ओपनिंग या फिर तीन नंबर पर बैटिंग करते हुए दिखाई दे सकते हैं रजत पाटीदार। जबकि छठा जो नाम है जसप्रीत बुमराह का। जसप्रीत बुमराह एक बहुत ही बड़ा नाम है जो Ipl 2023 से जसप्रीत बुमराह बाहर हुए थे तो मुंबई इंडियंस को काफी बड़ा झटका लगा था। इनकी इंजरी के चलते ये पूरे एक साल से क्रिकेट से दूर है, लेकिन अभी ये कमबैक करने वाले हैं और Ipl 2024 में खेलने वाले पूरी तरह से कंफर्म है और एक बार फिर ये मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हुए दिखाई देंगे और अपनी बॉलिंग का जलवा बिखेरने के लिए तो पूरी तरह से तैयार है। अथवा जो नाम है मोहम्मद अजहरुद्दीन। मोहम्मद अजहरुद्दीन एक बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज है। Ipl 2022 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम में थे, लेकिन Ipl 2023 में अनसोल्ड गए थे और एक बार फिर मोहम्मद अजहरुद्दीन के ऊपर Ipl 2024 के ऑक्शन में बोली लगेगी और मोहम्मद अजहरुद्दीन Ipl 2024 में कमबैक करने वाले और ये Ipl 2024 खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। जबकि आठवें जो प्लेयर हैं श्रेयस गोपाल। श्रेयस गोपाल एक बेहतरीन स्पिनर गेंदबाज है। Ipl 2023 के ऑक्शन में अनसोल्ड गए थे। Ipl 2022 में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम में थे, लेकिन अब Ipl 2024 के ऑक्शन में श्रेयस गोपाल के ऊपर कई टीमें जो हैं बोली लगाने वाली है। ये बेहतरीन स्पिनर गेंदबाज है। मोस्ट लाइकली मुंबई इंडियंस इन पर बोली लगा सकती है। तो ये रहे वो आठ बड़े प्लेयर जो Ipl 2024 में कमबैक करेंगे इंडियन प्लेयर्स। इनमें से आपको क्या लगता है कौन सा प्लेयर है जिनका सबसे बेहतरीन कमबैक Ipl 2024 में रहे, comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.